नवस्कार दोस्तों मैं हूँ बिटु कुमार और मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है दोस्तों 16 वर्षे कारेट फर्जी शिचक सिचका को निगरानी ने दवोचा करवाई बाका जीले के 50 चक अव्यरती 15 चक निगरानी विभाग के अभी विर रडार पर हैं दो पकड़ाएं हैं लेकिन 50 चक और ऐसे जो हैं अभी निगरानी विभाग ने छे फर्जी शिचक पकड़ा था तो चली इस ख़वर को विष्टार से बताते हैं आज़से सिस्का कुमारी निलाम और सिछक के सो चंद्र यादब जो हैं गिर्भताजिकों के परभानपद फर्जी मिले हैं 2020 में चर्णित सतिसिख को के परभानपद संग्दिक लग रहे हैं यानि कि इनका भी नाम आ सकता है फर्जी लिस्ट में अगर का परमानपत चेक किया जाएगा तो यह नए स्टूडेंट है जो हजार छठे चनल में जो जिनका सेलेक्शन हुआ है तो चलिए इस खबर को विश्टार से देखते हैं उससे पहले अगर आप मेरे यूटूब चनल पर नए आये हैं और अभी तक आपने मेरे यूटूब चनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो प्लीज मेरे यूटूब चनल को कर लिजे सस्क्राइब बेल आइकन को कर लिजे प्लेश ताकि बिहार से चक निजन से रिलिए हर भड़ी खबर को अपडेट हम आपको पास पहुंचाता रहे हैं यह खबर भासकर न्यूज के तरफ से आया जिन दो सिचको पर निगरानी की ओर से फर्जी प्रमानपद के अधार पर नौकरी करने का अरोप है उसमें जैपुर थाना च्षित के पुनत्ति मद्विद्याले कानीवेल के शिछक के सो चंद्रियादव वब पुनत मद्विद्याले के रवार की शिचका कुमारी निलम ह दोनों फर्जी पर्वानपद पर नौकरी कर रहे हैं। इसकी जनकारी देते हुए जैपूर थाना अधच ने बताया कि दोनों सिच्छक गिरपतारी कर ली गई है और दोनों को जेल भेज दिया गया है केस निगरानी अनवेशन ब्यूरो भागलपूर परचित के पुलीस निरिच्छक विपिन कुमार ने दर्ज कराया गया प्राथ परवानपत जाली है जो जांज के दोरान पाया गया है अब यहां पर देख सकते हैं यही दोनों सिच्छक हैं जो जाली परवानपत के अधार पर नौकरी कर रहे थे दोहजारी कीस में निगरानी विवाग ने छे फरजी सिच्छक को पकड़ा था जानकारी हो कि निगरानी शिचक निगरानी के रडार पर हैं इसकी जनकारी देते हुए डीयो पवनकुमार ने कहा है कि बाका जिले में 50 शिचकों के कागजास संग्दित पाए गए थे जिसके अधर पर निगरानी के दौरा जांच लगतार करते हुए कारवाई की जारी हैं बाका जिले में पूर में कई फर्जीशिषक पर प्राथमिकी ग्रिपतारी हूई है जानकारी हुए के हों 2021 में भी तो हुआ भी की प्रमानीक की दर जक्राइए लेंक अंहिए देख सकते ग्रिपतार शिर्ब लेक के लावार में पलुद सिसकभ कर यह गई प वासी कुमारी नीलम के परमानपतों की जांज के दौन पाया गया कि उन्होंने जो मैट्री का परमानपत जमा कराया था उस परमानपत किसी मुस्लिम महला था उसी परमानपत के अधार पर उन्होंने इंटर की परिच्छा पास की है जांज के दौन नीलम का परमानपत फरजी पाया गया जिसके बाद दोनों सिच्छक शिजका के विरुद पराथमी की दर्ज कराए गई जैपूर थाना धर्च ने कहा कि फर्जी सिच्छक के सोचंद यादव को उनके घर से गिरफतार किया गया है ना देख सकते हैं कि 2020 में भी चैनित 36 शिजकों के प्रमानपत संगीत लग रहे हैं मालूम हो कि सिच्छक ने जन 2019 के हुए कौंसलिंग के बाद 42 चैनित अभीयरतों के प्रमानपत संगीत पाये गये थे इसी में 6 चैनित अभीयरतों को बीटी प्रमानपत की जांच के दुरन गलत पाये गया जिसके बाद ततकालिन डियो उपेंदर सी ने उक्त चैनित चैनित अभीयरतों के प्रमानपत सही मिल चुके हैं जबकि सेस बच्चे 34 चैनित अभीयरतों के जांच चल रही है छोटा सा अपडेट हमने दिया दोस्तो इसके बाद और भी कुछ अपडेट आता है तो वो भी अपडेट हम आपको जरूर देंगे तो फिर मिलते ह एक नेक्स वीडियो में धन्यवाद दोस्तों